नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहधी महतो पूर्ण जानकारी को ले करके जी हाँ आज का हमारा टॉपिक है सिर्फ एक चीकू आपको इन छे अद्भूत फायदों से उत्प्रोत कर देगा चीकू खाओ जवाँ हो जाओ जी हाँ यह है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए चीकू एक सदा बहार पेन होता है जो आज के यूग में लगभग पूरी दुनिया में पाया जाता है अथवा उगाया जाता है अलग देशों में अलग अलग प्रजाति के चीकू पाय जाते हैं भारत वर्ष जैसे विशाल देशों में चीकू की कई सारी प्रजातियां पाय जाती हैं समान्य तह एक चीकू का वजन 100-150 ग्राम तक होता है किन्तु इनका आकार प्रजातियों के अनुसार अलग-अलग हो सकता है आकार प्रकार से आगे बात करें तो चीकू का भारते फलों में एक विशिष्ट स्थान है और सम्पून देश में समान रूप से और चाव के साथ खाया जाता है इन सब के अतिरिकते चीकू में बहुत से स्वास्थे लाब भी छीपे हुए होते हैं जो हम जाननेंगे आज आखों को सुधारता है जब चीकू के स्वास्थे लाबों के बात हो रही है तो इससे पहले कोई और लाब ध्यान में आहीं नहीं सकता चीकू में बहुत ही उत्म प्रकार का और प्रचुर मात्रा में विटामिन A मिलता है विटामिन A आखों के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी ततों में से एक है चीकू के इस लाफ को पाने के लिए रोज एक या दो चीकू का सेवन किया जाना चाहिए हड्यों को मजबूत करता है जिहां चीकू में केलशियम, फासफोरास और आरन ततों पाये जाते हैं और ये तीनों ही ततों हड्यों को मजबूत बनाने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है चीकू में मौजूद इन तीनों ततों का लाफ उठाने के लिए यदि बचपन से ही चीकू का नियमित सेवन किया जाए तो बरती उम्र के साथ हड्यों के कमजोर होने की शिकायत नहीं होगी इसके साथ साथ ये कबज से रहत दिलाता है पूरे चीकू फल में घुलनशील फाइवर मौजूद होता है जो पुरानी से पुरानी कबज में भी नियमित सेवन किये जाने पर लाफ करता है यदि चीकू के साथ पके पपीते का भी सेवन किया जाए और बाद में बहुत थोड़ा सा गुनगुना पानी पिया जाए तो यह प्रियोग बहुत ही उत्तम लाफ प्रदान करता है गर्भावस्था में अत्यंत लाफ कारी होता है इस प्रकार ये समझा जा सकता है कि यदि गर्भावस्था में नियमित चीकू का सेवन किया जाए तो यह गर्भवती महिला और होने वाले शिशु दोनों को ही मजबूत बनाता है उर्जा का श्रोत चीकू में ग्लुकोज के अवयाव बहुत ही ज्यादा मातरा में पाये जाते हैं जिस कारण से चीकू सेवन किये जाने पर तुरंत ही शरीर को उर्जा की पूर्टी हो जाती है भूख को कम करता है चीकू का एक विशेश गून होता है कि यह भूख लगना कम करता है इसका यह असर 4-5 चीकू खाने के बाद आता है ऐसी अवस्था में यह उन लोगों के लिए विशेश लाफकारी हो सकता है जो ज़्यादा भूख लगने की वज़ह से ज़्यादा खाते रहते हैं अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिहां दोस्तों तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए चीकू के फायदों से रिलेटेड अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे और बहुत ही महतों पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धान्यवाद नमस्कार दोस्तों